Welcome back guys to my channel. आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ एक तमिल ओरिजिन मूवी को, जिसका नाम है lathi। हिंदी में इसका मीनिंग है बांस का बना डंडा। फेमस एक्टर विशाल इस मूवी के लीड रोल में हमें एंटरटेन करेंगे। इस मूवी में एक कांस्टेबल अपने ड्यूटी को निभाते हुए कुछ गुंडों के चंगुल में फंस जाता है। इसके बाद कैसे चतुराई और बहादुरी से अपने आप संग अपने परिवार को बचा लेता है, यही हम आज इस कहानी में देखने वाले हैं। इस मूवी में दिखाए गए एक्शन सीन्स काफी नेचुरल लगते हैं और हाँ, इस स्टोरी में एक मिस्ट्री से भरा ट्विस्ट भी है। आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर मुझे सपोर्ट करें और वीडियो को एंड तक देखकर अपना फीडबैक जरूर दे। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे। मूवी के शुरुआती सीन में हम देखते हैं कि एक अंडर कंस्ट्रक्शन मॉल में यूनिफॉर्म पहना एक कांस्टेबल अपने हाथ में लकड़ी की लाठी लेके कई सारे गुंडों के सामने जख्मी होकर खड़ा है। उन गुंडों के हाथ में चाकू, चॉपर जैसे डेडली वेपन से वो गुंडे उसे बोल रहे हैं कि अब तुम बचकर कहाँ जाओगे। तब वो घायल कांस्टेबल हंसकर उन्हें बोलता है, जाऊंगा तो मैं जरूर, और वो भी तुम्हारी आंखों के सामने से। इसी डायलॉग के साथ उस सीन से हम शिफ्ट होते हैं छह महीने पहले, जहां कहानी का हीरो हेड कांस्टेबल मुरुगन अपने बेटे और वाइफ संग नागापट्टिनम जिले में रह रहा होता है। करीब पंद्रह साल के अपने करियर में मुरुगन काफी ईमानदारी और बहादुरी से अपने ड्यूटी को निभा रहा होता है। गुंडों से सच उगलवाने में उसकी मास्टरी थी। वो काफी स्ट्रांग था और अपने लकड़ी के लाठी से वो खतरनाक से खतरनाक अपराधियों का भी मुंह खुलवा ही लेता था। ऊपर से वो अपनी जान जोखिम में डालकर गुंडों को पकड़ने में भी सबसे आगे रहता था। इस बात से उसके सीनियर्स भी काफी इम्प्रेस थे, मगर कोई ह्यूमन राइट्स के एलिगेशन की वजह से वो सस्पेंड हो जाता है। उसकी डिपार्टमेंटल इंक्वायरी भी शुरू होती है, मगर इस कठिन समय में कोई सीनियर उसका साथ नहीं दे रहा था। इस बात से मुरुगन काफी नाराज होता है। तो वही उसका दस साल का बेटा रासो भी इंसल्टिंग फील कर रहा होता है, क्योंकि उसके बहादुर डैडी के किस्से सुनकर उसके सब दोस्त उससे डरे रहते थे। मगर अब स्कूल छोड़ने के टाइम जब उन्हें वर्दी में नहीं देखते तो वो रासो को इस बारे में टॉन्ट भी मारने लगते हैं। इसी वजह से रासो अपने डैडी को स्कूल के कुछ दूर ही उसे ड्रॉप करने बोलता है। अपने बेटे की इस हरकत को मुरुगन भी अच्छे से समझता था, इसलिए वो भी वहीं से लौट जाता था। एक रोज वो अपनी पत्नी कविता संग बातें करते करते वक्त अपने बहादुरी के किस्से बता रहा था। एक खतरनाक अपराधी कोर्ट ले जाते वक्त किस तरह भाग गया था और मैंने किस तरह उसे उसके कुछ साथियों संग लड़कर फिर से पकड़ लिए, ये वो बताता है। साथ में वो ये भी बताता है कि उसके वजह तब के उसके सीनियर रंगनाथन सर की जॉब भी बची थी। अब रंगनाथन सर डीआईजी है और उन्होंने शायद ही इस हादसे को याद रखा होगा।
सुनकर कविता के मन में एक आइडिया आती है, क्यों ना तुम एक बार तुम्हारी इस इंक्वायरी को लेकर डीआईजी रंगनाथन से जा मिलो, शायद वो ही तुम्हारी मदद करे। इस आइडिया को शुरुआत में मुरुगन रिजेक्ट तो करता है, मगर बाद में उसे सही भी लगती है, क्योंकि अब उसके सामने कोई दूसरा रास्ता भी नहीं होता। नेक्स्ट वीक वो स्टेट हेडक्वार्टर जाकर डीएसपी रंगनाथन सर से मिलकर उनको अपने केस के बारे में डिटेल बताता है। जो ये होता है कि एक रोज कोई इमरजेंसी की वजह से पुलिस स्टेशन का स्टाफ कहीं प्रोटेक्शन के लिए गया होता है। उस रात सिर्फ मुरुगन ही ड्यूटी पर था। उसे सिर्फ काफी अर्जेंट मैटर को ही उस दिन हैंडल करने के ऑर्डर्स थे। इसी बीच वह पवित्रा नाम की यंग लड़की किसी लड़के की कंप्लेंट करने वहां आती है। वो बताती है कि वो उसे आते जाते छेड़ता है और एक महीने पहले उसने एसिड अटैक की धमकी भी उसे दी है। अब ये मामला आज के आज ही निपटाना नहीं है, ये सोचकर मुरुगन उसकी ये सब बातें नोट कर लेता है और उसे कल वापस कंप्लेंट करने आने को बोलकर भेज देता है। मगर बदकिस्मती से उसी रात उस पवित्रा का रेप कोई हैवान काफी निर्दयता से कर देता है। खबर मिलने पर अगले दिन जब पुलिस वहां जाती है तब उन्हें पवित्रा सेमी कोमा हालत में एडमिट दिखती है। उससे बिना पूछताछ किए कल रात की डिटेल्स के जरिए पुलिस उसी लड़के को उठा लाती है जो उसे हमेशा छेड़ता था। उस लड़के की अच्छी धुलाई भी मुरुगन अपने लकड़ी के लट्ठी से करता है, मगर वो लड़का जुर्म को कबूल नहीं करता। अगले दिन जब पवित्रा को होश आता है तो पुलिस उसका स्टेटमेंट लेने जाती है। वहां उन्हें पता चलता है कि उसके मुंह में बियर की बोतल डालकर उसके संग रेप किया है, जिस वजह से वो बोल नहीं पाएगी और उसे इंटरनल इंजरीज भी काफी हुई है। इस गंभीर हालत में भी वो इशारों के जरिए ये बताती है कि रेप करने वाला आदमी कोई अनजान था और उस आदमी के पेट पे सी लेटर का एक टैटू भी बना है। रेप करने के बाद वो अपनी कार में बैठकर चला गया। इसी बीच पवित्रा को खून की उल्टी होती है और वो बेचारी मर जाती है। इस स्टेटमेंट के बाद उस पकड़े लड़के को पुलिस छोड़ देती है, मगर वो लड़का किसी के भड़काने के बाद मुरुगन के खिलाफ ह्यूमन राइट्स के पास केस फाइल कर देता है, जिस वजह से मुरुगन सस्पेंड होता है। ये सब सुनकर डीआईजी रंगनाथन सर को बुरा लगता है। वो मुरुगन को बोलते हैं, देखो तुम्हारी इंक्वायरी तो मैं नहीं रुकवा सकता, मगर तुम्हारे सीनियर से बोलकर मैं तुम्हें वापस ज्वाइन करने बोल देता हूँ, तुम बस आगे से ऐसी कोई हरकत मत करना। इसके बाद वो उस जिले के हेड डीएसपी कमल इनको कॉल कर मुरुगन के सर्विस रिकॉर्ड को देखते हुए उसे फिर से ज्वाइन करने के ऑर्डर्स देते हैं और साथ में उसे कम जिम्मेदारी वाले ही काम देने बोलते हैं। फिर क्या, एक वीक बाद अपने हीरो को रीज्वाइनिंग के ऑर्डर्स मिल जाते हैं। फिर वो वापस से अपना यूनिफॉर्म पहनकर हमेशा की तरह रेडी हो जाता है। ये सब देखकर रासो भी काफी खुश होता है और कल मुझे स्कूल छोड़ने आप यूनिफॉर्म पर ही आना ये जिद करने लगता है। मुरुगन अपने पुलिस स्टेशन जाकर सीनियर्स के ऑर्डर्स के मुताबिक वेपन एंड एक्सप्लोजिव डिपार्टमेंट का चार्ज संभाल लेता है, जो कम जिम्मेदारी वाला काम होता है।
वो अपने बच्चों के स्कूल में भी उसे छोड़ने यूनिफॉर्म पर जाता है, जिस वजह से रासो की कॉलर अपने दोस्तों में फिर से टाइट हो जाती है। कविता भी अपने पति को पुराने अंदाज में देखकर खुश थी। सब कुछ सही चल रहा था कि इसी बीच रासू की तबीयत खराब होती है और उसे स्कूल में फिट आ जाती है। डॉक्टर से चेक करवाने पर उसे अस्थमा डिटेक्ट होता है, जिसके लिए डॉक्टर उसे एक इनहेलर और कुछ मेडिसिन हमेशा अपने पास रखने बोलते हैं। यहीं पर कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट भी आ जाता है। उस शहर में गुना नाम का एक डॉन होता है जो पॉलिटिकल लोगों के लिए काम करता है। उसकी दहशत इतनी थी कि उनके स्टेट के बड़े बिजनेसमैन और पॉलिटिशियन भी उसके एक फोन से डर जाते थे। गुना को वेला नाम का एक बेटा था। वो दिन भर आवारागर्दी और नशे में धुंध रहता था। अपना बेटा आगे चलकर ये दहशत कायम नहीं रख पाएगा, इस बात का अंदाजा गुना को था, इसलिए वो अपने बेटे को राजनीति में सेटल करने की कोशिश में लगा था। इसी बीच गुना वहां के होम मिनिस्टर को अपने बेटे से उनके बेटे की शादी करवाने के लिए बोलता है। इस बदले में आपके पार्टी के लिए मैं हमेशा काम करूंगा और आपकी ही पार्टी सत्ता में रहेगी, ये भी ऑफर देता है। ये बात सुनकर होम मिनिस्टर राजी तो होते हैं, मगर एक शर्त भी वो रखते हैं कि तुम्हें अपने बेटे पर लगे सारे क्रिमिनल केसेस नील करवाने होंगे, क्योंकि उनके बेटे को लेकर बाद में वो कोई टेंशन नहीं चाहते थे। इसके बाद गुना अपने सारे लोगों को बुलाकर वेला के ऊपर लगे सारे केसेस खुद के नाम पर लेने बोलते हैं। इन सब के लिए झूठे गवाह और पेपर्स भी तैयार करने वो बोलते हैं। इसी बीच एक रात को वेला हाईवे पर एक कार से जा रही एक औरत का पीछा कर उसे रोक देता है। इसके बाद उस औरत के कार का डोर ओपन कर उसे बाहर खींचने की कोशिश करने लगता है। उस कार में उस औरत की छोटी बेटी भी होती है। वो ये देखकर रोने लगती है, मगर वो औरत चालाकी से अपने आप को बचाकर अंदर जाती है और कार के डोर लॉक कर देती है। दरअसल वेला उस औरत का रेप करना चाहता था, मगर ये न हो पाने से गुस्से से पागल होकर वेला उसके कार के बोनट पर चढ़ जाता है। इसके बाद डांस करते हुए उनके शीशे पर वो सूसू कर देता है। इस वक्त पर वो अपने प्राइवेट पार्ट्स को भी उस औरत को दिखा रहा होता है। इसके बाद वो औरत अपनी कार तेजी से शुरू कर निकल जाती है और वेला बाजू में गिर जाता है। इसके बाद घर जाकर वो औरत को वो वाकया अपने पिताजी को बताने लगती है, जो डीएसपी कमल होते हैं। डीएसपी कमल अपने सोर्सेस से वो आदमी कौन था ये पता लगा लेते हैं। जब वो वेला को अरेस्ट करने के लिए अपने सीनियर से बोलते हैं, तब वो ही कमल को समझाते हैं कि क्यों उसके बाप से पंगा ले रहे हो, वैसे भी तुम्हारे बेटी को कुछ नहीं हुआ ना, फिर भूल जाओ इस बात को। इस पर कमल भी ना चाहते हुए ये एक्सेप्ट कर लेते हैं। ये सब देखकर उनकी बेटी काफी दुखी होती है और अपने डैडी को कोस कर वो अपने घर ऑस्ट्रेलिया लौट जाती है। इस बात से कमल काफी गुस्सा होते हैं। पुलिस फोर्स के इतनी बड़ी पोस्ट पर होते हुए भी वो कुछ नहीं कर पाया, ये बात उन्हें काफी सता रही होती है। इसी बीच गुस्से से वो हाथ को भी चोट पहुंचा लेते हैं। अब कमल की रिटायरमेंट डेट पास आ रही थी। उनकी बेटी इनको ऑस्ट्रेलिया अपने पास रहने बुला भी रही थी। मगर कमल के मन में अपने बेटे के साथ हुए उस घटना का बदला लेने के बाद घर कर बैठी थी। एक दिन उन्हें वैसा मौका मिला भी। उनको वेला अकेले एक बार में बैठा दिखता है। वो उस दिन काफी नशे में भी था। जब वो उस बार से निकलता है तब कमल उसको अपनी कार में बिठा लेता है, जिसके बाद उसे एक सुनसान जगह लाकर उसे टेबल पर उल्टा लेटाकर उसके हाथ बांध देते हैं। फिर उसके मुंह पे एक कपड़े का बैग बांध देते हैं ताकि उसे किसका फेस न दिखे। उनके हाथ में चोट थी, इसलिए उसे पीटने के लिए मुर्गन को बुलाते हैं। जब मुर्गन वहां आता है तब वो उस आदमी को पीटने से मना कर देता है, क्योंकि वो फिर से कोई आफत मोड़ लेना नहीं चाहता था। मगर इसी बीच उसे कुछ दिखता है और वो अपनी लाठी से उस बंदे आदमी को जोर जोर से पीटने लगता है। काफी मार पड़ने की वजह से वेला बेहोश हो जाता है, जिसके बाद उसे एक रोड के किनारे फेंक कर मुर्गन और कमल निकल जाते हैं। अगले दिन कमल रिटायर हो जाते हैं और वो ऑस्ट्रेलिया जाने से पहले वेला को पीटने वाला वीडियो वायरल कर देते हैं, क्योंकि वो चाहते थे कि वेला बदनाम हो। वीडियो में वो मुर्गन को तो एडिट कर हाइड कर देते हैं, मगर एक सीन में उसकी नेम प्लेट पर उसका सरनेम दिखाई देता है और वो यूनिफॉर्म पुलिस का ही है, ये बात क्लियर होती है। उधर गुना अपने बेटे की यह हालत देखकर पागल हो जाता है, साथ ही उसको उस वायरल वीडियो के बारे में भी पता चल जाता है। तो वेला होश में आकर बताता है कि अगर मैं उस पुलिस वाले को देख लूंगा तो पहचान लूंगा, क्योंकि उसका फेस वो लाठी गिरी थी तब उसे उठाते वक्त मैंने देख लिया था। साथ ही वो बोलता है कि इस आदमी के फोन का रिंगटोन एक ओल्ड गाना था, जिसके बाद गुना के आदमी उस आदमी को ढूंढने लग जाते हैं। कुछ ही दिनों में उनको मुर्गन वही आदमी है ये बात कंफर्म होती है। वेला भी उसकी फोटो देखकर ये वही है ये बताता है। इसके बाद गुना अपने लोगों को बताता है कि तुम इस आदमी को तब मारो जब ये सिविल ड्रेस में हो, क्योंकि मैं आगे कोई प्रॉब्लम नहीं फेस करना चाहता। एक रोज मुरुगन अपने बेटे को स्कूल से लेने सिविल ड्रेस पर जाता है, तभी गुना के आदमी उसके पीछे निकल जाते हैं। इस बीच मुरुगन को याद आता है कि रासू को वो यूनिफॉर्म पर वहां आना पसंद था, इसलिए वो अपने पुलिस स्टेशन जाकर कपड़े पहनकर स्कूल जाता है और रासू को ले लेता है। इधर गुना के गुंडे उसका पीछा कर थक जाते हैं। वो डिसाइड करते हैं कि आज कुछ भी हो जाए मुरुगन का काम तमाम ही करेंगे। वो मुरुगन का पीछा कर ही रहे होते कि अचानक वो एक अंडर कंस्ट्रक्ट मॉल के यहाँ आकर गायब हो जाता है। वो लोग भी वहीं पहुंचते हैं और उसे वहां ढूंढने लगते हैं। मुरुगन अपने बेटे संग एक ड्रम में छुप जाता है, मगर रासू को वहां दम घुटने की शिकायत होने लगती है। तब वो एक जगह उसे ले जाने लगता है। इसी बीच एक गुंडा उसे देख लेता है और यही फाइट की शुरुआत हो जाती है। मुरुगन एक एक कर सभी को मारने लगता है।
बाद में वो अचानक से गायब हो जाता है और अपने बेटे के पास पहुंच जाता है। वो उसे बता ही रहा था कि डरो मत, पापा सब ठीक कर देंगे। इतने में ही वो फिर आकर बेहोश हो जाता है। उसका बैग उसी ड्रम में छूटा था और वो इनहेलर भी उसी में ही था। इसके बाद मुर्गन को बाहर निकालना पड़ता है। तब वो अपनी ही फेमस लाठी को हाथ में लेकर बाहर निकलता है और हमें फिल्म का और ही शुरुआत का सीन देखने मिलता है, जहाँ उसके सामने सब गुंडे चाकू और चॉपर लेकर खड़े थे। फिर एकदम जबरदस्त एक्शन सीन हम देखने मिलते हैं। इसके बाद गुना और वेला भी वहाँ आ जाते हैं। एक वक्त पर वो उस इनहेलर को अपने बेटे को दे ही देता है, मगर उसे कुछ गुंडे पकड़ ही लेते हैं। इसके बाद मुर्गन को वैसे ही बांध कर लिटाया जाता है जैसे वेला को लिटाया था। फिर वो मुर्गन को उसी के लाठी से मारने लगता है। काफी घायल होने के बाद भी मुर्गन में दम होता है और वो अचानक से खड़ा होकर फिर से उन सब लोगों की धुलाई करने लगता है। इसके बाद वो अचानक से गायब हो जाता है। कुछ देर बाद वह पहले से ही इंस्टॉल की कुछ गन में से फायरिंग होना शुरू हो जाता है, जिसमें गुना के कई सारे लोग मर जाते हैं। मुरुगन अब वेपन और एक्सप्लोजिव डिपार्टमेंट में काम कर रहा था, जिस वजह से वो कुछ एक्सप्लोजिव की मदद से सब गुंडों को मार देता है। अंत में गुना और वेला को भी एक जगह बांधकर उनकी एक्सप्लोजिव के जरिए धज्जियां उड़ा देता है। ये सब देखने के बाद एक बात क्लियर होती है कि उसने ये सब प्लानिंग कर ही किया था। बाद में हमें पता चलता है कि वेला के पेट पर सी लेटर का टैटू था, जो उसे उस दिन दिख गया था जब वो उसे मारने कमल सर के बुलाने पर गया था। इसके बाद पवित्रा का बदला लेने की ठान कर उसने आज इन सब को खत्म कर दिया था। मुरुगन काफी घायल हो गया था, मगर वो स्ट्रांग और केयरिंग पिता भी था। वो अपने बेटे को छुपाए जगह से सही सलामत बाहर लाकर उसे बाइक पर बिठाकर घर जाने लगता है और बोलता है, मैंने कहा था ना तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा, डरो मत। और इसी नोट पर ये मूवी खत्म हो जाती है। दोस्तों, आपको मेरा ये एक्सप्लेनेशन कैसा लगा ये मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। जल्दी आऊँगी ऐसे ही हट के एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक के लिए आप सब खुश रहिए, हंसते रहिए। इसी दुआ के साथ मैं आपसे लेती हूँ विदा। Good bye.